नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। हम बात करने वाले हैं ctet 2019 की। जी हाँ दोस्तों, बहुत बड़ी खबर आ रही है, लेटेस्ट जानकारी हम आपको देने वाले हैं। एक बहुत बड़ा बदलाव होने वाला है ctet 2019 की जो एग्ज़ाम होगा उसमें, तो उसी की पूरी जानकारी हम आपको देने वाले हैं। तो हम इसमें ctet 2019 की लेटेस्ट अपडेट देते रहते हैं, इसीलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लीजिएगा, लाइक कीजिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना मत भूलिएगा। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि ctet का जो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है वो सिक्सटी परसेंट जो है वो जो जनरल वाले हैं उनके लिए है और अदर्स वालों के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट है, ठीक है। और इसमें से आपको जो है इस बार भी 2018 में भी इतना ही रहा है पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया क्वालिफाई करने के लिए। लेकिन इस बार जैसे कि आप सभी जानते हैं कि मोदी जी ने एक बहुत बड़ी खबर जो है एक बहुत बड़ा फैसला लिया था, दस परसेंट आरक्षण का वाला रिजर्व जो है ten percent reservation general category को देने का, ठीक है। तो ऐसे में अब जो है सवाल ये उठता है कि ctet में इसका भी बदलाव होएगा, क्योंकि ये हर एक जो कोई भी एग्ज़ाम होगा स्टूडेंट्स के लिए या फिर किसी भी जॉब के लिए, तो ये जो है सभी में मान्य होगा दस परसेंट रिजर्वेशन। तो ऐसे में अभी तक जैसे कि आप सभी जानते हैं कि ctet में पाँच परसेंट का जो रिजर्वेशन है छूट देते हुए अदर्स को होता था, और इस बार जैसे कि दस परसेंट रिजर्वेशन किया गया है, ठीक है। तो दस परसेंट किया गया है, तो यहाँ पर जैसे कि सिक्सटी परसेंट था, सिक्सटी परसेंट जनरल वालों का था, सिक्सटी परसेंट जनरल वालों का और फिफ्टी फाइव परसेंट अदर्स वालों में का था, ठीक है। तो अब जो है सवाल ये उठता है कि अब आगे जैसे कि दस परसेंट हो जाएगा, दस परसेंट का छूट मिलने वाली है, रिजर्वेशन मिलने वाला है जनरल वालों को भी, तो इसका मतलब कि अब जो है कट ऑफ में भी बदलाव आएगा, कट ऑफ में बदलाव ज़रूर से ज़रूर आएगा। दस परसेंट अगर उन, जैसे कि ट्वेंटी सेवन परसेंट ऐसे कई अदर्स वालों का है रिजर्वेशन, तो ऐसे में इसमें जो है ऐसा पासिंग क्राइटेरिया आपका दिया गया था, तो दस परसेंट अगर जनरल वालों को भी हो गया है तो अब जो है कट ऑफ में ज़रूर से ज़रूर चेंजेस आने वाले हैं और पासिंग मार्क्स क्राइटेरिया भी चेंज होगा। क्वालिफाई करने के लिए आपके नंबर जो हैं वो चेंज होंगे, उन उनमें जो है अब जो है आ गया है कि आपका जो है दस परसेंट रिजर्वेशन जनरल वालों को भी मिलने वाला है, तो इसका फ़ायदा जनरल वालों को भी होगा। तो ये बात हमें करनी थी, बहुत बड़ी ये खबर है, क्योंकि अब क्या इसमें बदलाव किया जाएगा? बदलाव तो होना ही चाहिए, क्योंकि ये बिल पास भी हो चुका है और अब ये लागू भी किया जाएगा, चाहे कोई भी गवर्नमेंट जॉब हो या फिर कोई भी एंट्रेंस टेस्ट हो किसी भी कोई भी हो टेस्ट, ये गवर्नमेंट जो है इसमें ये लागू होगा ही होगा। तो ऐसे में ctet 2019 का एग्ज़ाम होगा, उसमें भी 10% रिजर्वेशन जनरल कैटेगरी वालों को मिलना ही मिलना है। इसकी जो है टर्म्स एंड कंडीशंस हैं, 10% रिजर्वेशन ये उन्हें मिलेगा। तो ऐसे में ये उन्हें मिलेगा जिनकी की इनकम जो है सालाना आय, जो आय है वो आमदन है वो 8 लाख से कम होगी, उन्हें मिलेगा ये 10% रिजर्वेशन। और जिनकी 5 एकड़ से ज़मीन जो है कम होगी उन्हें रिजर्वेशन का फ़ायदा मिलेगा। इसमें जो है बहुत से आते हैं कैटेगरी के लोग, बहुत सी अलग-अलग जो है कि जैसे कि सिख हो गए, मुसलमान हो गए, हिंदू ब्राह्मण हो गए, पटेल हो गए, सभी ये आते हैं। तो इन इन सभी को इसका फ़ायदा ज़रूर से ज़रूर मिलने वाला है। तो ऐसे में अब ये बहुत बड़ा बदलाव होगा, ctet 2019 में कट ऑफ का बदलाव होगा ही होगा, ये बात अब पक्की है। तो हमें यही आपको जो है जानकारी देनी थी ताकि आप वैसे ही प्रिपेयर हों और अपना जो है एग्ज़ाम की तैयारी करें। तो अभी के लिए इतना ही, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आगे ctet की कोई भी जानकारी मिलेगी तो हम आपको दे देंगे। अभी के लिए इतना ही, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।